सिवान नगर थाना शृत्र के अमेटकर नगर सिग्वेक्ति को बदमाशों ने अपहरण कर लिया था जैसे ही इसकी चानकारी पुरस को ही टीम गठित का तुरित कारवाई करते विए पांच खट्डिक अंदर मेरवा से अपहरध को बरामत कर लिया बताया जाता है कि 22 लाफ रुपई के लिए बदमाशों ने राजेश कुमार सोनी का अपहरण कर लिया था मामले में नगर थाना इंस्पेक्टर सुदर्शन राम ने बताया है कि अपहरध राजेश कुमार सोनी को बदमाशों ने थाना शृत्र के अंबेटकर नगर से अपहरण कर लिया सो मार के सुवार राजिश के सोजनों ने थाने में पहुँच का रिसकी चान करी दी आपको बतादे चले नगर थाना कार्ण संक्या 481 बटे 24 दर्श कर कारीवई शुरू कर दी गई अनुसंधान के क्रम में गयात हुआ कि नगर थाना श्रित्र के अमबेट कर नगर से अप्रहत राजिश सोनी को विवे कुमार पांडेवा अग्यात दौरा रूपए के लिए देन के संबंध में अपने साथ ले जाया आपको बता दे लिचाकर घर पर बंध किया गया है इसके बाद तक्नीकी सहायता के सहियोक से चापे मारी कर राजYour सोनी को मेर्वा लंगर पुर के पास से बरामत किया गया गया है बताया है कि घटना में शामल बदमाशों के गरफतारी के लिए चापे मारी की जा रही है। राजीश ने पूस्ताश के दोरान बताया है कि उसने ब्याज पर रुपए लिये हैं जिसे उसने लोटा दिया है। लेकिन ब्याज करीब 22 लाग रुपए हो गया था। उसने ब्याज के रुपए हो की वांग आरोपी तो दोरा की जा रही है।